Delhi में दिवाली के बाद फिर प्रदूषण से हालात खराब हो गए हैं। Delhi में जितना ज्यादा प्रदूषण है उससे ज्यादा इस पर सियासत हो रही है।
और बीजेपी और आम आदमी पार्टी दोनों एक दूसरे पर वार पलटवार कर रहे हैं। बीजेपी ने आरोप लगाया कि Delhi में प्रदूषण की वजह पंजाब में जल रही पराली है।
कुल मिलाकर 26,000 से ज्यादा घटनाएं पंजाब में पराली जलाने की हुई है। क्या किया अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार ने इसे रोकने के लिए?
वहीं Delhi सरकार ने बीजेपी पर आरोप लगाया कि दिवाली के दूसरे दिन बीजेपी ने पूरी Delhi में जानबूझकर पटाखे जलवाए।
कल तो कोई त्योहार नहीं था, कल पटाखे क्यों फुड़वाए गए? कल तो ना तो कोई संस्कृति का मसला था, ना सनातन का मसला था, कल पटाखे क्यों फोड़े गए? वो पटाखे कहाँ से आए? Delhi में पुलिस तो आपके पास है।
Delhi सरकार के मुताबिक बारिश और हवाओं से राहत मिलने के बाद पटाखों की वजह से ही Delhi में धुंध और प्रदूषण बढ़ गया है।
सियासत के बीच Delhi में प्रदूषण का स्तर खतरनाक स्तर को पार कर गया है। Delhi की एयर क्वालिटी बेहद खराब है। ज्यादातर इलाकों में AQI 400 से ज्यादा दर्ज किया गया है।
इसलिए पूरी Delhi में प्रदूषण और धुंध की मोटी चादर ढकी हुई है। सुबह तो विजिबिलिटी भी काफी कम थी। Delhi के ITO में AQI 424, IGI airport पर 426, पूसा में 426 और न्यू मोतीबाग में 420 दर्ज किया गया।
किस तरीके का प्रदूषण आज देखने को मिल रहा है उसको समझाने के लिए एक बार मैं आपको तस्वीर दिखाऊंगी। आप देख सकते हैं इस वक्त हमारी मौजूदगी जो है वो विजय चौक पर है और यहाँ से जो राष्ट्रपति भवन का पूरा एरिया है आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ चारों तरफ धुंध ही धुंध नजर आ रहा है।
यमुना नदी में भी प्रदूषण बढ़ गया है। केमिकल से भरे जहरीले झाग यमुना नदी के पानी में तैरते दिखे।